सेशिकल स्टुडेंट्स मेरा नाम है शेरिन ते तुसी देख रहे हो एर्युडिशन स्टाडिज ऑफीशिल चानल एस चैनल दे उपर तो नो दो कोर्से जचकल करवाए जा रहे हैं सब तो पहला है पॉलिटी धा कूर्स जिस देविच असी लक्षमी कांदी बुक नो बहुत जड़ी हैं तब यहां उस्टी केडर देव कैंसी जायां उस्टा सारा स्लेबर्स ता नो कुरवाया जा रहे है इस दूसरे सेशन देविच ऑके ति उसे ही सेशन दा ही एक पार्ट है नंदलाल नूर्पूरी और एवले चड़े सेशन है सिर्फ मास्टर केडर देले ही पूरी पूरी प्ले लिस्ट बनी मिल जाएगी ओके स्टार्ट कर देया फिर आज दे सेशन नूँ और अगर तो नूँ पूरी प्ले लिस्ट बनी मिल जाएगी स्टार्ट कर देया फिर आज दे सेशन नूँ और अगर तो नूँ किसे वी सेशन दी पीडिएफ चाहिदी होए ता तो नूँ टेलिग्राम जॉइन करना है उस देले तो नूँ लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच ओके जी चलो करिए स्टार्ट सब तो आधूनिक पंजाबी गीत दे मोड़ी किन्ना नू क्या जान्द है नंदलाल नूरपुरी नूर ता इक चीज हुने ही माइंड दे विच बिठालो आधूनिक गीत इस इकल टू नंदलाल नूरपुरी ओके यह बहुत जाधा इंपॉर्टेंट है गीतां दे मामले दे विच नंदलाल नूरपुरी ने पूरे ही इंडिया दे विच बहुत जाधा नामना खट्टे हैं ओके एनना दा जन्नम होया 1906 दे विच पिंड सी नूरपुर ता ए ताही एनना दा नाम नूरपुरी प्या अगे है जिला लाइलपुर जोकी पाकिस्तान दे विच है पिता जिद ते पर एना ने वेच ही पड़ाई छड़ दीती कादेली देखो एना ने कवी दरबारां देवीच हिस्सा लेना स्टार्ट किता सीगा जिस टाइम देऊपर तुछी नंदलाल नूरपूरी बरे पड़ रहे हो ता तुछी एस टाइम स्लोट नू देखो एस टाइम देऊपर पूरे इंडिया देवीच किनिया ही लहरां चल दियां पियां सी ना मिलवर्तन लहर चल रही सी अकाली लहर चल रही सी कुका लहर चल रही सी गल की करिये कि अजादी देबारे देवीच किनिया ही लहरां चल रही सी एनना सारी यां लेरां डे विच कवी वी अपना योगदान पारे सी, किस तरह? स्टेजी कवितामा गाकी, ता लोकानू एनना दिनाल काफी जागरू की ता जार्या सी गा, एनना सारे कवियां डे विच हीरा सिंग दर्ध, गुर्मुक सिंग मुसाफिर, ता नीराम चात्रिक परगे कवी आनगे, जेडे की लोका दे विच देश पक्ती दी जोत जगोंदे रहे हैं, ते एहो जे कवियां तो फिर ए वी बे रुखे नी रहा पाई, एननना ने वी धरबारने विच हिस्सा लेना शुरू कर दिता, ते ए ओधे विच बहुत जादा गुम होगे, ते फि अखीर ते गुजर बसर करन दे लिए कोई ना कोई कमता करना ही पहना सी, सब तो पहलना एननने फरीद कोट दे विच एक अध्यापक दे वजो नोकरी कर ली, जित्थे भी तोन्हों रेड मार्क मिलेगा, ओ तो आटे लिए अलागतों एक प्रशन बनेगा याद रखना, त नहीं तो पूरी तरह याद रहे कि इस पर्शन बारे असी कित्थे और किद्धा बढ़या सी, कल्ले MC क्यों करन दा ता फाइदा नहीं हुन्दा, कि ओन्दा सपोर्ट तो नो लग दे है कि हांजी हांजी मैंनो याद हो गया, पर जे किते तो अडेकोल लो इंडिरेक्ट वे सब इंस्पेक्टर यानि की थानेदार वजो न्यूक्त होगी, तो यह जादा दिर वैसे नोकरी करनी पाए वाली वी क्योंकि एन्ना दा जड़ा सुबाहा है और बहुत जादा अलग सीगा, एन्ना नो एक वारी जदो थानेदार सीगे, एन्ना नो एक मिशन मिल्या, जिस तिन लोगा नू एन्ना नो मारना पया, ठीक है, ओविसली जदो कोई क्राइम करेगा, ता उस दे विच एन्ना नो बहादरी दे लेई इनाम भी मिल्या सी, ठीक है, तमगा भी मिल्या, पर फिर एन्ना नो एक दा लगया कि ए वाली जड़ी नोकरी है, मेरे ले नहीं बनी, ते इसलिए एन्ना ने नोकरी छढ़ दिती, ते बीका निर दे विच एन्ना दा व्याहा हुया सी गा, सुमित्रा देवी देनाल, एन्ना दे कर छे लड़कियाने और दो लड़कियाने जनम लेया, लड़कियाने नाम है गया है सट नाम और सट कर्तार, ठीक है जी, ता जलंदर विच आके वासगे सी और अपनी जिन्दगी दा जड़ा आखरी टाइम है उनने जलंदर देविच ही कट्या सी ते नंदलाल नूरपुरी दे गीतां दी परसिद्धी देखनी है तक इद्धा देख सकते हो जी एनने उस टाइम दे उपर यानि अपने टाइम ते कई आखो जया फिल्म है जिन्ना दे विच एननने गीत लिखे ते सब्तों जादा जड़ी महत्तव पूरण फिल्म रहेगी एहें मंगती है पता ही नी किन्नी वार एवला क्वेशन पुछया जा चुके है मास्टर केडर दे विच यूजी सी वेच ठीक है पर असी हुनने थे कल ike film ली याद रखनी और चार फिल्मानु याद रखांगे थिक है सब तों पहले फिल्म नहीं मिलींसी पञ्जाब Myers कि और ते सी एननने पूरे पंजाब दे विच एनननने पच्छान बना देती सी गी यूपर बहुत जादा लैक सारे ही लोग चांदे सी गे पारे ही पंजाबी फिल्म निर्माता चांदे सी अना नू साइन किता जाए ओके ती उन्नीसो संताली दी वंडतों बाद एना ने उन्नीसो इकाठ दे विच वलायत पास नाम दी मूवी दे विच वी गीत लिखे सी ठीक है इस तो बाद ए जडियां दो फिल्म है एना डे इस दे विचो एना ने ग्यारां दे विचो तिन गीत लिखे सी और गीत बहारा दे ए मूवी आई उन्नीसो चोंट दे विच और इस दे सत गीतां दे विचो दो गीत नंदलाल नूरपुरी ने ही लिखे सी ठीक है और कुछ टाइम तक एहे एक विदेशी कंपनी कोलंबिया फिल्म कंपनी दे लेई वी गीत लिख दे रहे हैं मिर्जा साहिबा दे लेई एना ने एक ओपेरा वी लिख्या सी गां ता इस तरह तुसी देख पारे होगे कि अपने टाइम दे उपर किन्ने जादा मन्ने पर मन्ने गीत कर रहे होनगी नूरपुरी किन्ने दौरदे कवी है दूजे दोर दे कवी ने और एहे तार्मिक और रुमांटिक परवित्ति दे कवी सी जदो की एना ने होर वी काफी तरीके देनाल लिख्या सी ओके ता एथे तुसी देख पारे होगे कि असी किता उन्निसो संताली तक नहीं कवी दरबारा दे विच जान्दे रहेने है ना पर जदो देश दी वंड होई उस तो बाद एना दी जिन्दगी दे विच काफी कुछ बदल गया सीगा ठीक है एना दी जड़ी आर्थिक हालत है होली होली करके निगारवर अंधी जारी सीगी ते एना नू चंगे पागा दिनाल पंजाबी विपाग पाशा विबाग दे विच नोकरी मिल गई ओके पर अपने सुबहा दे करके यह उत्थे वी जादा देर कम नहीं कर सके ठीक है ते एना ने दो तो लेके टाइस साल दे विच ही ए वाली नोकरी भी छट दिती फिर बात दे विच हे जलंदर दे विच ही कवी दर बारान दे विच और रेडियो प् पसर करन लगे ओके टे एक टाइम दे विच पंजाब सरकार ने एना नुप चत्तर रुपए दा वजीफा भी देना शुरू कर दिता पर क्योंकि एना दा परिवार बहुत जादा वड़ा सी गा एननी थोड़ी आम दिनी दे विच एना दा घुजारा करना बहुत जादा कि एसे ही आर्थिक करके होली होली करके न निराश होल लगे टे एना दी निराशा तो अनुआ दिया रचिनामा दे विच साफ नजर आएगी ए लिखने है बड़ा जिंदगी दा मैं सताया होया हां कि तंग एस जिंदगी तो आया हुआ हां ता एथो पता चल रहे है कि अप विवस्था करके और कोर गलीबी दी हालत देविच एना ने फैसला लेलिया कादा जी एना ने सोच्या कि हुने अपने जिन्दगी नू अपने हत्थी खतम करनगी यानी कि आतम हत्या करन बारे सोचन लगे इसना मतला नंदलाल नूरपुरी ने एंड वाला टाइम जो निकाल इस तरह 1906 तो लेके 1906 तक दा टाइम जो है नंदलाल नूरपुरी जी दा टाइम है और एहे 60 सालना दे करीब दी उमर दे विच इस संसार नू अलविदा कहके चले गए एना दी जेडी पूरी दी पूरी रचन है एना दे दिहात तो कई साल मगरो छपी सी किताब दा नाम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा याद रखना पंजाब बोल लेयां तो मैं तो नू दस्या की गीत दा मतलब है नंदलाल नूरपुरी तक की सिरफ एना ने गीत लिखे नहीं इस देन आलना लेना ने कवितामा भी लिखियां गजला में लिखियां एना ने टोटल 71 गीत ल खोली पाई हैं ओके तक क्योंकि सब्तो जादा गीत लिखे है और एना ने गीत लोकां देविच बहुत जादा परचलित होए सी इसलिए एना नू गीतां दा बादशा भी बोलेया जान्द है ता मैं तो नू पहला ही दस्या होया है जदो वी तुसी को ही साहित कार करोगे क अना दी पहली रचना और अना दी आकरी रचना ए तो उनू पता होनी चाहिए ता एना ने सब्तो पहला गीत लिख्या सी मैं वतन दा शहीद हां इसनू कदो लिख्या गया 1905 दे विच और ऐस गीत दे विच एना दी देश पक्ती दी पामना बिल्कुल साफ नजर ओं दी ए फिर एना दिया कुछ महत्तव पूरन रचनामा दे बारे दे विच ठीक है जो की अकसर ही पेपर दे विच पुछियां जान दिया है तो सब तो पहली रचना दाते दिया बे परवाईया तो ओए बे परवाद डर्या कर इस तो की पता चाल रहे है कि नंदलाल नूरपुरी रब तो डरन वाले इंसाना तो हैगे ने ठीक है रबदा खौफ एना दे कुल हैगा सी उस तो बाद बले नी पंजाब दिये शेर बचिये फिर है गोरी दिया चांजरा बलोंदिया पईया चनवे के शौंकन मेले दी ता ए जदो तुसी तिन कवितामा देख रहे हो ना एना शुंकन मेला तो घेड़ा पाके शौंक बेसाना तो हैगे यहां केड़ बहुत के लिए मैं बहुत लिए देखन नूं मिल रहा है एथे मिल रहा है कि एहे तार्मेक परविर्ति देवी परसन सीगे एना ने तार्मेक बेस देऊ पर भी अपनिया रचनावानू लिख्या है अगे है किते माता तो रहा अजीत ते जुजारनू जदो तुस्य एना निया तार्मेक किरता देखोगे तत अन्नु दसमें पाथशा शिर्गुरु गोबिन सिंग्जी दे बार दे विच काफी किर्टा देखनों मिल जान गियां ठीके जी अगे है वंगा वंगा नाम दी जड़ी अना दी किर्ट है इस दे विच एना ने अपने स्वैद प्रगटावे नु पेश किताया थे वाला आग कडल है पतलिये नारे कोण आखु जैलदार नी पैर तोके चांजरा पॉंदी ठीके जी अगे होना सी देखना है कि नंदलाल नूरपूरी दे जड़े गीत है ओ एन्ने को जादा फेमस ही गे कि कई मन्ने परमन्ने गायक है जिन्ना ने अपनी आवास दिती एना दे गीता न बहुत ही फेमस गायका ने वी एना दे गीता नू गाया या और जदो तुसी एना दे गीता नौजवान नू देखोगी और शरीरिक पक्तों भी बड़ा मजबूत दिखता है मानसिक पक्तों भी ते आत्मिक तौर दे उपर भी शुरू-शुरू दे विच नंदलाल नूर कुरिजने तो अनू पता है बहुत ही स्ट्वागल किता फेर वी कदी डोले नी सी एना ने कदी हार नी मननी सी ठीक है इसे करके ही ए सारिया चीज़ां यानि की शरीरिक मानसिक और आत्मिक तोर दे उपर बलवान होना एक इनसान दा एना दे किरता मेंच नजर ओन दाया पर टाइम ने नू तोड़या उनी सो संताली तो बाद जदो एना दे आर्थिक हालत बहुत नीचे आन लाग गी सी ठीके जी अगे एना दे याद दे वीच एक सोसाइटी बनाई गई है इस सोसाइटी दा तुसी नाम याद रखना नंदलाल नूरपुरी सोसाइटी और एक कु कि जी इस तो बाद पट्याला दी पंजाबी युनिवासिटी ने एक बहुत ही अच्छा इनिशेटीव लेया और 1969 दे विच एना ने नंदलाल नूरपुरी दी समुच्ची रचना नू इक सिरलेक दे हेट छाबया सिरलेक है गया नंदलाल नूरपुरी काव संग्रें ता उस तो बाद फुलवाडी नाम दा एक मासिक पत्तर है जो कि हीरा सिंग दर्द दा है गया एदे विच हीरा सिंग दर्द ने नूरपुरी दियां कवितावानू छापया सी बहुत इंपॉर्टेंट है एनना दी गीत कारी दा सुनेरी काल केड़ा मन्ने जाएगा 1940 तो लेके 1960 तक दा काल है ना दा सुनेरी काल है नसी अगे कुछ एदा निया बुक्स कुछ एदा निया पुस्तका देख लानिया जो कि एनन दीया चपिया है और बहुत ही फेमस भी होई है उनना दे विच्चो किद्धा अने क्वेशन आ सकते है असी ओ भी देख लागे ठ एन ना नी अपने पहला काव संग रहे हैं प Sag fya कि थे वंगा बाहरे मैं तुन थे दास दिता कि इस तो बहांने स्वैद प्रक्ताविदी गलकिती उस्तो बाद है जियोंदा पंजाब इस दे वी चन्ना ने पंजाब दे समाज्जीक, राजनितिक, आर्थिक और सब्याचारक हलातना भारे दस्यां फिर है नूरपुरी दे गीत इस तो बाद आयना दे बहुती जादा महत्तपुरन किताब है सुगात एनू तुसी बिल्कुल भी नी पुलना एनू पंजाब दे पाशा विबाग दे वनो सनमानित भी किता ग्या सी दूसरी चीज दूसरा प्रशन है कि एनना दा है आखरी काव संग्रह सी केड़ा जी सुगात हीरा सिंग दर्द ने ऐस काव संग्रह दे बारे की बोल्या एनना ने क्या कि सुगात दे दे विच नूर पूरी दे जड़े चोण में गीत है और कविताम है ए लोका नो सुगात दे वजो ही पेटा कितिया गई है ठीक है एवी याद रख लेना कि एक ओट किनना दी है हीरा से इंग दर्द दी अग्गे फिर एनन दिया दो एकको वर गया रचनाम है एक सुगात है एक आखरी सुगात है एनना दोना दे विच कनफ्यूज नही होना ठीक है आखरी सुगात 1972 दे विच यानि कि एनना दे मर्नोप्रांद छपी सी एननद या समुच्या कवितामा दा संगरैं पर जे तो अडेकोल पुच्छा जाए कि चोण मिया कवितामा दा संगरैं केड़ ह अगे नंदलाल नूरपुरी जी ने लिख्या इकवार केंदे की गीत लिखना कविता लिखन नालों ओखा है मैं कोशिश करदा है कि अपने गीता राही लोकानों कुछ दे सका अपने गीता राही कोम ते देश दे खिदमत कर सका ता एक कोट किना दियें जी नंदलाल नूरपुरी दी एंदे तुसी पहली लाइन याद राख लेना उस तो ही तो अन्नु अगर प्रशन पुच्छा गया तो तुसी डिरेक्ट आंसर लगा सुकोगी ठीक है कि गीत लिखना कविता लिखन नालों ओखा है ते असी ता पहले लाइन तो ही बोड़ रहे हैं कि गीत दा मतलब है नंदलाल नूरपुरी ओके जी अग्गे चल दे याँ कुछ एनना दिया महत्तव पुरन रचनाम है ओन यानू याद रखना ओके जी अग्गे माता गुजरी जी दे विचेह दिखान दे है कि माता जी जोने यानि माता गुजरी जी जो है गया है ए छोटे साहिब जाने यानू याद कर रहे ने फिर प्रीतम दी पाल एदे विचैना ने प्रीतम दे तिन रूप दिखाए है पहल ए तिन चीज़ा एन्ना ने प्रीतम दी पाल देवेच दिखाई है पिंगा कविता देवेच एन्ना ने एक कुड़ी दियां सद्रानु दिखाया है जाग मुसाफर देवेचे की दिखारेने ए कहरे है कि जड़ा पंजाब है ना इसते नोजवाना दी सोच मर चुकी है और एन सामदेनल पता चाल गया होएगा एन्ना ने समाजिक विशे भी दिखाया है इनकलाबी विशे भी दिखाया है देश प्यार तार्मिक विशे मज़ूरा दे हाक देविच एन्ना ने अवाज भी चक्की है बड़ी ही सिंपल पाशा देविच अपने गीत लिखे जिस करके ए बिल्कु लोग गीता वरगे लग देने विशे भी एन्ना ने लोका दे विच्चों ही चुने ठीक है ते ऐस करके सेज्जे ही एन्ना दे जड़े गीत है लोका दे मूते चाड़के और अज तक ओमे ही नमे दिन नमे जाप दिया है फिर एहे प्रगतिवादी कवी है गया है अन्ना दे घजलां दे विच अन्ना दे रचनामा दे विच एक किस तरह दे विशे चोंदी है क्योंकि ऐस तरह दे प्रशन ना मास्टर केडर विच अकसर ही पुछले जान दे है पहला है मेरी बंदगी तेरी दरगा विच मन्जूर ना हुई तनू नमोशी साफ दिखरी है बड़ा दुनिया दा मैं सताया हो यहां बिना कफन दे लै चलो यार मैं नू बुड़े पे विच जवानी दी गलत हर अदा निकली मुसफर गुम है एह चाप के तस्वीर बंदया पुन के ओ कलियां तेरे मिलन दा दिल नू तुर गय प्रीतम दिल विच लैके जिंदगी दा स अपने मैं इश्क ते किन्ने प्यारे वर्ड्स ने एनन दे अगजला दे हुनसी एनन दे दो बहुत ही महतपुरन काव संग रहें देखला ने या उनन दिया मैं सारियां कवितामा था शामिल नहीं कितियां पर ओ जरूर शामिल कितियां जो पेपर विच आ सक दियां ओके उ वंगा वाला आया नी सजण जी मन दी मन विच रही हंजुओ वे सुक जाओ हुन असी होर सजण कर ओंदे कौन बनावा मीत प्रभुजी जद नैन सजण दे हुए जोगी टोलन मेरे वस्दा कोल तु लुक जा मैं लबना प्यारी तेरे रस परेने नैन ना कलियां नू तोड फुलेरे नाजा चन परदेश वे निम्मी निम्मी पैंदिया फुहार नी निक्के जहे टोल सानू कलियाने वंगा बीत गई ते रोणा की उन आप बीत गई ते रोणा की देखो जरा एथ तो नू की पता चल रहे है कि पहलना पहलना नंदलाल नूरपुरी जी मानसिक तोर पुल जाना चाहिए जो भी बीत गया बोलियां पैरी मेरे चांजरां मस्त जमानी मस्ताना बना दे मायनी मैननू वसना किसे दे पा माही माही मेरा गुसे गुसे मेरा दिल नक्च दा मैननू भी रंग दे लाल रंग वे मैनी करना प्यार अगे एन दी आखरी कविता देखां यसी काव संग रहें जियोंदा पंजाब इस दे विच केड़े केड़े विशे शामल है उजड़ी दुनिया उदारे नैन सजन सजना की गुलाब दिये पतिये कर आ टोला कुंड कडले पतलिये नारे जोबन टोल टोला टोले दी नगरी दुनिया चलो चली दा मेला दुनिया वाले बुरे परदेशी बांका बनके नैना वालया बुल बुल बेडी मेरी कौन लंगावे पार मेरा दिल नचदा मैं तेरी मैंनू वर्जो ना कुडियों चिडियों नी ए सारिया कवितामा तो अनू मिलन गियां जयोंदा पंजाब दे विच ठीके जी एथे इस खतम हो ज सेशन नंदलाल नूरपुरी मैंनू उमीद है कि आज दे सेशन देविच तुसी कुछ ना कुछ जरूर नमा सिख्या होएगा ते मैं तो नू सारे नू दस्यां कि असी एना दिना देविच लाइव क्लासिस नू स्टार्ट किते हैं ओके आज जो मॉर्निंग देविच वैस क्लास सुबा सत तो अठ देविच होया करेगी या फिर एही क्लास शाम नूम सड़े छे वजे तो लेके और सवा सत तक चल्या करेगी ठीक है मिलांगे फिर असी कल एक होर साहित का दिनाल बहुत बहुत तनवात तो अड़ा तैंक्यू सो मच